नमस्कार विजन आई इसके न्यूस टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं UPSC परीक्षा की द्रिष्टी से महत्वपूर्ण कुछ एहम खबरें इस अंक की पहली खबर है आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों से संबंदित हाल ही में उच्चितम न्याले ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों यानि Economically Weaker Section EWS से संबंदित कोटा मामले को पाँच न्यायधीशों वाली सम्विधान पीट को सौप दिया है दरसल उच्चितम न्याले में कुछ याचिका करताओं ने एक सो तीनवा संशोधन संविधान अधिनियम 2019 को चुनोती दी है याचिका करताओं ने ये तर्ग प्रस्तुत किया है कि उपलब्द सीटों का कोई भी हिस्सा केवल आर्थिक मानदंड के आधार पर ही आरक्षित नहीं किया जा सकता है आपको बता दे कि एक सो तीनवे संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 15 और 16 में संशोधन किया गया है ये संसद और सभी राज्य विधान मंडलों को निजी और सारजनिक सिक्षन संस्थानों तथा सारजनिक सेवाओं में SC या ST और OBC के लिए मौजुदा आरक्षन के अलावा आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए भी 10 प्रतिशत आरक्षन प्रदान करने में सक्षम कर उच्चितम नियाले ने इस मामले को समविधान पीठ को प्रेशित किया है क्योंकि ये माना जा रहा है कि याचिका करताओं ने विधी का एक सारभूत प्रशन प्रस्तुत किया है कि क्या ये विवादित संशोधन अधिनियम समविधान के मूल धाचे का उल्लंगन करता है दरसल मूल धाचे का सिध्धान्त वर्ष 1973 में केश्वानंद भारती वाद में प्रतिपादित किया गया था। अगली खबर बैंकिंग शेत्र से हैं। अगली खबर बैंकिंग शेत्र की वित्य इस्थिर्ता के समक्ष जोखिम उत्पन्न हो सकता है। अधिकांश विक्सित देशों ने भी बड़े व्यवसाई घरानों के स्वामित्वा धीन या उनके नियंत्रना धीन बैंक मॉडल को समाप्त कर दिया है। इसके स्थान पर RBI शक्तियों और निर्ने निर्मान की प्रक्रिया को विकेंद्री कृत करने और कॉर्परेट गवर्नेंस में व्रिधी करने के लिए बैंकों में व्यापक संस्थागत स्वामित्तु बनाए रखने के लिए तैयार है। दरसल संस्थागत स्वामित्तु का मतलब है पेंशन फंड्स बीमा कमपनियों आदि द्वारा धारित किसी कमपनी के शेरों के स्वामित्तु से है। इसके विपरीत हाल ही में नीती आयोग ने सरकार से अनुशनसा की थी कि बैंकिंग शित्र में दीरग्रकालिक निजी-पुँजी की अनुमती प्रदान की जानी चाहिए। साथ ही नीती आयोग ने कुछ ऐसे चायनित और द्योगिक घरानों को बैंकिंग लाइसेंस प्रदान करने का सुझाव दिया है जिन्होंने अपने समूह की कमपनियों को रिण प्रदान नहीं किया हो आईए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ COVID-19 के कारण डेटा केंद्रों की मांग में व्रिधी होई दरसल डेटा केंद्र वे केंद्री कृत इस्थान है जहां व्रिहद मात्रा में डेटा संग्रहन, भंडारन, प्रसंसकरन, वितरन या उन तक पहुँच इस्थापित करने की अनुमती प्रदान करने के उद्देश से कंप्यूटिंग और नेटवर्किंग उपकरन इस्थापित किये जाते हैं। घर से कारे करने की बाध्यताएं, ओनलाइन सिक्षा, वीडियो आधारित चिकित्सा परामर्श, ई-कॉमर्स में अत्यदिक वृद्धी होने के कारण डेटा केंद्रों की मांग में बढ़ोतरी हुई है। लोगडाउन की वज़स से डेटा केंद्रों में कारेरत कर्मचारियों को आवश्यक सेवा प्रदाताओं के रूप में वर्गिक्रित किया गया था। इसके अलावा वैयक्तिक डाटा संरक्षन विध्यक 2019 में ये प्रावधन है कि बहुराश्ट्य कमपनियों को उप्योग करताओं के डेटा को देश की सीमा के भीतर ही संग्रहित करना आवश्यक होगा। इसके परिणाम सुरूप डेटा केंद्रों की मांग में अत्यधिक व्रद्धी होगी। आपको बता दें कि इलेक्ट्रोनिक की और सूचना प्रवध्योगी की मंत्रा ले माइटी देश भर में डेटा केंद्रों की स्थापना के लिए एक राष्ट्य नीतिगत फ्रेमवर्क प्रस्तुत करने की तैयारी कर रहा है। अगली खबर राम मंदिर निर्मान से संबंदित है। गर्बग्रे के समक्ष मंडप इस्थित होते हैं जो की शिखर से सुशोभित होते हैं। राम मंदिर में ये शिखर फमसाना शैली में बनाया जाएगा। इसके बाद सबसे उचा शिखर गर्बग्रे के उपर इस्थित होता है। जैसे खजुराहु मंदिर समूह और मोढेरा के सूरे मंदिर आदी में है। दक्षिन भारत मंदिरों के विपरीत नागर शैली के मंदिरों में प्रवेश द्वार यानी गोपुरम नहीं होता है। नागरशेली के मंदिर परिसोरों में जलाशा नहीं होते हैं और गर्ब ग्रिह के चार ओर छत से धकाप प्रदिक्षिना पत होता है। आईए अब जानते हैं नागरशेली की वास्तुकला के तत्व। सबसे पहले बात करते हैं गर्ब ग्रिह की। ये एक लगू कक्षू होता है जहां मंदिर के प्रमुख देवी या देवता को प्रतिश्ठापित किया जाता है। इसके बाद बारी आती है मंदप की ये मंदिर के प्रवेश द्वार के निकट एक बरामदा या सभागार होता है जिसमें बड़ी संख्या में लोग एक अत्रित हो सकते हैं। इसके पाश्चात्स शिखर की बात करते हैं। शिखर एक परवतनुमा सनरचना है जो पिरामिड से लेकर वक्राकार आदी विभिन आकार का हो सकता है। अंत में बात करते हैं वाहन यानी मुख्य देवता का आसन जिसे आम तोर पर गर्बग्रे से द्रिष्टी रेखी इस्थिती में रखा जाता है। अगली खबर सौर परियोजनाओं के लिए भूमी अधिग्रहन के मुद्दे से संबंदित है। नवीन और नवीकरणिय उर्जा मंत्राले की सौर पार्क योजना के तहट सरकारी भूमी के आवंटन या पंजीकरण में विलंब। अधिकांश राज्यों ने भूमी पंजीकरण के लिए स्टैंप शुल्क में छूट प्रदान नहीं की है। भूमी के गैर क्रिशी कार्यों हेतु रूपांतरन के लिए उच्च शुल्क और विविध अनुमतियों की जरूरत होती है। भूमी रिकॉर्ड अभी तक पूरी तरह डिजिटल रूप में उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा सटीक भूमी समायोजन यानि लैंड कॉडिनेट्स को अंतिम रूप प्रदान करने और वास्तविक स्वामियों की पहचान करने में कई महीने लग जाते हैं। एक अन्यमुद्दा स्विकृती या मनजूरी प्राप्त करने से भी जुड़ा है क्योंकि विद्यूत समवर्ती सूची का एक विशह है। इसलिए संभावित निवेशकों के साथ साथ डिवेलपर्स को भी मनजूरी प्राप्त करने के लिए विभिन्न सरकारी विभागों के चक्कर लगाने पड़ते हैं। वर्ष 2019 में भूमी रिक्तिकरंट से सम्मंदित समस्या को दूर करने के लिए सोलर पार्क्स और अल्ट्रा मेगा सोलर पार्क विक्सित कारिक्रम को संशोधित किया गया था। हालही में केंद्र सरकार ने अर्थ विवस्था को बढ़ावा देने और भारत की विद्यूत आवश्यक्ताओं की पूर्ती के लिए निवेश और परियोजना विकास की प्रक्रिया को तीवर करने के लिए परियोजना विकास प्रकोष्ठों की स्थापना को स्विक्रति प् की है बढ़ते हैं अगली खबर की ओर भारत ने भारत संफ्तुराष्ट्र विकास साज़दारी निधी यानि आई यू डीपीएफ में 15.46 मिलियन डॉलर का योगदान किया है इस अंचदान में 6 मिलियन डॉलर समग्र निधी यानि ओवरॉल फंड के रूप में हैं जिसे प्राप्त करने के लिए सभी विकास सील देश पात रहें साइंक तुराष्ट्र की संस्थाओं के सहयोग से इसे कार्यानवित किया जाता है। दरसल राजनितिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, पर्यावरण और तक्नीकी शेत्रों में विकास सील देशों की बीच आपसी सहयोग का एक व्यापक धाचा है। इसका उद्देश्य विकास सील देशों की रचनात्मक शमता को बढ़ा कर उनकी आत्म निर्भरता में व्रिधी करना हैं। ताकि वे अपनी विकास सम्बंदित समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकें। त्रिकोणी सहयोग यानी ट्रैंगुलर कॉपरेशन के तहत पारंपरिक दातादेश और बहुपक्षिय संगठन, वित्तियन, प्रसिक्षन, प्रबंधन और तक्नीकी प्रनालियों आदिके प्रावधानों के माध्यम से दक्षिन दक्षिन पहल को साकार करते हैं। आईए अब जानते हैं कुछ अन्य महत्तपूंट खबरों के बारे में। वर्ष 1997 में मिजो जनजातियों के साथ नरजातिय संगर्ष के बाद ब्रू समुदाय के अधिकांश लोग मिजोरम से पलायन कर गए थे। वर्तमान समय में ये त्रिपुरा में शर्णार्थी शिविरों में रह रहे हैं। पिशले 23 वर्षों से विद्धिमान ब्रू रियांग शर्णार्थी संकट को समाप्त करने के लिए इस वर्ष जनवरी माह में ब्रू समुदाय केंदर सरकार और मिजोरम और त्रिपुरा सरकारों के बीच एक चतुस पक्षिय समझोते यानि क्वाडिलेटरल एग्रिमेंट पर हस्ताक्षर किये गए थे Shade Smart और Radiant Cooling प्रोद्योगी कियां ये दो प्रोद्योगी कियां इमारतों में उर्जा दक्ष कूलिंग यानि शीतलन को बढ़ावा देती है Shade Smart एक बाहे शेडिंग यानि चाया प्रदाता प्रणाली है इसे Habitat Model for Efficiency and Comfort परियोजना के तहत आवासिय और वानिजिक भवनों में खिड़कियों के लिए एक नए लागत प्रभावी समाधान के रूप में विक्सित किया गया है इसे विज्ञान एवं प्रोद्योगी की विभाग के साथ साज्यदारी में The Energy and Resource Institute द्वारा विक्सित किया गया है रेडियन्ट कूलिंग में कूलिंग को आम समवहनी एयर कंडिशनिंग के बजाए रेडियन्ट हीट ट्रांसफर के माध्यम से प्राप्त किया जाता है ये एक दक्ष तकनीक है और बहतर गुणवत्ता प्रदान करती है विश्व के प्रथम पर्माणू हमले की 75 वी वर्ष गांठ दुतिय विश्व इद्दि के दौरान संउक्त राज अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को जापान के हिरोशिमा में लिटल बॉय नामक अपना प्रथम पर्माणू बम गिराया था इससे हिरोशिमा शहर का अधिकांश हिस्सा ध्वस्त हो गया था और लगभग 1,40,000 लोगों की मृत्ति हो गई थी ये अनुमान व्यक्त किया गया था कि इस पर्माणू बम की विस्वोटक शक्ती 20,000 टन ट्राइन नाइट्रो टॉलूएन की बराबर थी अमेरिका ने 9 अगस्त 1945 को जापान के ही नगसाकी पर फैट मैन नामक एक दूसरा परमाणू बम गिराया था पोकली चावल ये अपनी लवणिये जल प्रतिरोध शमता के लिए जाना जाता है केरल के अलाप पुझा, एर्णा कुलम और त्रिशूर जैसे तट्य जिलों में इसकी खेती की जाती है इसे भौगलिक संकेतक यानी GI टैग प्राप्त है व्यत्तिला 11 पोकली चावल की किस्मों में से एक है इसे प्रायोगिक आधार पर सुंदर्वन के धान खेतों में उगाय जा रहा है सुंदर्वन में अमफन चक्रवाद के बाद लगभग 80% धान के खेतों में लवणिये जल की प्रवेश की समस्या का सामना किया जा रहा है यदि यहां पर पोककली का प्रयोग सफल रहता है तो ये किसानों के लिए काफी लाभप्रद हो सकता है इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्तपूंट खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार